Hello kids, open your books, workbooks, lesson number 4, 7 Wonders of the World, page number 42. And our topic is adjectives. Our topic is adjective. आपको पता है ना एडजेक्टिव्स क्या होते हैं? अपन ने लास्ट ईयर भी करे थे। Adjectives, adjectives are the words which describes any noun or pronoun, and we also call them describing words. Okay, can you recall it? सभी को याद है ना कि जो वर्ड्स किसी नाउन या प्रोनाउन की क्वालिटी को उसके किसी न किसी आ, को डिस्क्राइब करते हैं उनको बोलते हैं adjectives. Examples: thin, honest, beautiful, low, high, long, short, ये सभी क्या होते हैं? एडजेक्टिव्स होते हैं। ओके, तो एग्जाम इसके अपने एक्सरसाइजेस देखते हैं। First exercise, choose the correct adjective from those given below to fill in the blanks. Options आपको दिए हुए हैं hot, cold, colourful, boring and honest. He likes to drink dash coffee. Which word can describe the coffee? Can be, uh, can coffee be the boring or honest or colourful? क्या हो सकती है कॉफ़ी? क्या कॉफ़ी बोरिंग होती है, कलरफुल होती है? क्या ऑप्शन आप यहाँ पे फिल कर सकते हो? Yes, coffee can be hot और कोल्ड। ठीक है। She was wearing a dash dress for her birthday. कैसी ड्रेस पहनी उसने बर्थडे के लिए? ऑनेस्ट, ऑनेस्ट ड्रेस थी क्या उसकी? No, it's colourful. Okay, the programme was so dash I felt sleepy. Programme इतना ज़्यादा डैश था कि मुझे नींद आने लग गई। हम्म, yes, boring. The dash driver return the money to the passengers. Honest driver, driver honest था तो उसने पैसेंजर के पैसे वापस कर दिए। The weather is dash that I am feeling so thirsty. हम्म, कैसे वेदर में हमें बहुत प्यास लगती है? कोल्ड वेदर में या हॉट वेदर में? कैसे मौसम में हमें बहुत प्यास लगती है?
Fill in the blanks. Okay, सभी को समझ आ गया ना क्या क्या आंसर लिखने हैं। Next, match the adjectives to their opposites. अभी उनके ऑपोजिट्स देखने हैं आपको। ऑपोजिट्स भी क्या होते हैं? एडजेक्टिव्स ही होते हैं। ये सारे ऑपोजिट्स क्या हैं? एडजेक्टिव्स हैं। Beautiful, yes, ugly, brave, coward, intelligent, foolish, large, small, narrow, wide. Narrow का मतलब होता है तंग, कम चौड़ा, और वाइड मीन्स चौड़ा। Okay, fill in the blanks with the words given in the brackets. Amar went for a dash walk. हम्म, कौन सी वॉक होती है? ऊंची, दूर या long? High walk, far walk, long walk. Yes, it's long walk. In summer it is dash. In summer it is low, hot, green. क्या होता है समर सीजन में? You can fill it by yourself. Though Lakshmi is a dash girl, she gets tired very quickly. Though Lakshmi is a dash girl, she gets tired very quickly. चाहे लक्ष्मी बहुत डैश गर्ल है पर वो बहुत जल्दी थक जाती है। ओल्ड, यंग, लॉन्ग। देखो इसमें क्या है कि उसने दो का यूज़ किया, मतलब थोड़ी ऑपोजिट सी सिचुएशन है कि बूढ़ा आदमी तो देखो थकता ही है, उसमें तो कोई ऑपोजिट वाली बात नहीं है कि ओल्ड वुमेन होगी तो वो थकेगी। अब क्या है कि वो चाहे वो यंग है फिर भी वो थक जाती है। इस सेंटेंस का मतलब ये है। तो यहाँ पे यंग फील करेंगे। Though Lakshmi is a young girl, वो यंग गर्ल है, she gets tired, फिर भी वो बहुत जल्दी थक जाती है। Arun bought a dash cupboard from the carpenter shop yesterday. Carpenter से लाए हैं तो कैसी, कैसी होगी कबर्ड? ग्लास की, क्लोथ की या वुडन? कारपेंटर कौन से मटेरियल में डील करता है? Number 5, as soon as he saw it he realised that it was an dash flag. India flag, Indian flag और हिंदी फ्लैग।
हम्म, देखिए सबसे पहले तो ये देखो कि एन यूज़ हुआ है, तो एन के साथ वाउल साउंड वाला ही आपको वर्ड राइट करना है यहाँ पे। तो एन साउंड, वाउल साउंड वाले दो वर्ड्स हैं, इंडिया और इंडियन। हम्म, तो कौन सा फ्लैग होता है, इंडिया फ्लैग या Indian flag? Yes, it's Indian flag. Then our next topic is degrees of comparison. You are all aware that there are three degrees of comparison. There are three degrees of comparison. First is positive degree, second is comparative degree and third is superlative degree. कब कब कौन कौन सी डिग्री अपने यूज़ करते हैं? पॉजिटिव डिग्री को अपने यूज़ करते हैं जब हम, हम किसी एक ही पर्सन की या एक ही थिंग की बात कर रहे होते हैं। लाइक रामू इज़ थिन, इसमें सिर्फ एक ही पर्सन की बात हो रही है, वो है रामू। और रामू कैसा है? थिन। एडजेक्टिव है ना यहाँ पे थिन, तो ये थिन वर्ड जो है वो एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री है। ओके, क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही पर्सन की अपने बात कर रहे थे तो हमने एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री यूज़ करी है। फिर आता है कंपैरेटिव डिग्री। तो कंपैरेटिव डिग्री अपने कहाँ यूज़ करते हैं? When we compare two persons or two things with each other, then we make use of comparative degree. जब हम दो लोगों की या दो चीज़ों की तुलना करते हैं, उनका कंपैरिजन करते हैं, तो हम एडजेक्टिव की कौन सी डिग्री यूज़ करेंगे? कंपैरेटिव डिग्री। एग्जाम्पल देखिए, Ramu is thinner than Raju. Ramu Raju से पतला है। रामू और राजू का कंपैरिजन हो रहा है। So we are making use of comparative degree. और थिन की कंपैरेटिव डिग्री होती है थिनर। थिनर। हाँ, दो चीज़ें यहाँ पे अपने को नोट करनी है। कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री में क्या होता है, मोस्टली अपने ई आर ऐड करके कंपैरेटिव डिग्री बनाते हैं, जैसे इसमें थिनर बन गया है ना। तो और दूसरा, जब भी अपने कंपैरेटिव डिग्री यूज़ करते हैं एडजेक्टिव की, तो उसके बाद वर्ड यूज़ होता है then, T H A N. Okay, जब भी आपको फिलअप्स में भी आए ना, समझ नहीं आ रहा हो, देन का यूज़ किया हुआ है, तो इसका मतलब आपको कौन सी डिग्री यूज़ करनी है, कंपैरेटिव डिग्री। देन हमने हमेशा दो लोगों का कंपैरिजन करने के लिए ही यूज़ करते हैं, इसलिए आप जल्दी से ये पहचान सकते हैं कि यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री ही आएगी जब देन लिखा हुआ आता है। Okay, the third one is our superlative degree. Superlative degree, when we compare more than two persons or things with one another, we use the superlative degree. जब हम दो लोगों की या दो चीज़ों की बात करते हैं, कंपैरिजन करते हैं उनका, तो हम दो या दो, अ, दो से ज़्यादा चीज़ों की या दो से ज़्यादा लोगों का हम लोग कंपैरिजन करते हैं तब हम यूज़ करते हैं superlative degree. For example, Ramu is the thinnest boy in the class. अब रामू का कंपैरिजन किससे हो रहा है? पूरी क्लास के साथ हो रहा है, तो दो से ज़्यादा लोग हो गए ना, तो कौन सी डिग्री यूज़ करी? सुपरलेटिव डिग्री। तो थिन की सुपरलेटिव डिग्री है थिनेस्ट, थिन की सुपरलेटिव डिग्री थिनेस्ट। और सुपरलेटिव डिग्री में लास्ट में मोस्टली क्या लगा हुआ होता है? ई एस टी, एस्ट। और सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा द का यूज़ होता है। जब भी हम सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करेंगे तो उससे पहले वर्ड यूज़ होगा द। ओके, तो जब भी आपको फिलअप्स में चेक करना हो, ध्यान देना हो कि अपने को कौन सी डिग्री यहाँ पे यूज़ करनी है। अगर सेंटेंस में देन लिखा हुआ है तो आप कंपैरेटिव डिग्री यूज़ करोगे, और अगर डिग्री से पहले, एडजेक्टिव से पहले द लिखा हुआ है तो आपको सुपरलेटिव डिग्री यूज़ करनी है। ओके, और जब किसी एक ही पर्सन के बारे में बात हो रही है, किसी एक ही थिंग के बारे में बात हो रही है, तो अपने यूज़ करेंगे पॉजिटिव डिग्री। ओके, तो इन सब का यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको इनकी फॉर्म्स लर्न करनी होंगी कि कौन से एडजेक्टिव की कंपैरेटिव डिग्री क्या है और सुपरलेटिव डिग्री क्या है। जैसे थिन पॉजिटिव डिग्री है और थिनर कंपैरेटिव डिग्री और थिनेस्ट सुपरलेटिव डिग्री। ओके, तो आगे अपने दिया हुआ है वर्ड्स, कंपैरेटिव डिग्री इनकी आपको लिखना है। इम्पॉर्टेंट, इम्पॉर्टेंट का मोर इम्पॉर्टेंट और साथ में क्या लगाया? देन। ओके, नाइस का nicer, tall taller, fat fatter, comfortable more comfortable. Okay, more comfortable than. हमेशा कम, कंपैरेटिव डिग्री की डिग्री यूज़ करते हैं जब भी अपने सेंटेंस में, तो उसके बाद देन का यूज़ करना पड़ता है हमें। The next is fill in the blanks with the comparative और superlative form of adjectives given. आपको अब खुद से चेक करना है कि कहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री यूज़ होगी और कहाँ पे superlative degree. This chair is dash than the old one. देखिए वर्ड कौन सा आ रहा है इसमें, डिग्री के बाद देन, देन का यूज़ किया तो आपको कौन सी डिग्री यूज़ करनी है? कंपैरेटिव डिग्री। कंफर्टेबल की डिग्रीज होती हैं comfortable, more comfortable, most comfortable. Okay, pick the comparative degree and write it. Trains are dash than aeroplanes. Than means comparative degree और स्लो की कंपैरेटिव डिग्री स्लोअर।
Slow, slower, slowest. The next, I bought the dash toy in that shop. The, the का यूज़ हुआ है। द का यूज किससे, द का यूज़ कौन सी डिग्री से पहले होता है? यस, सुपरलेटिव। तो expensive, more expensive, most expensive. Superlative degree is most expensive. Number 4, in this hotel there are dash facilities than what is there in that one. इस होटल की फैसिलिटीज़ ज़्यादा अच्छी हैं दूसरे जो पहले वाला होटल है उससे। तो दो होटल्स का कंपैरिजन हो रहा है, देन वर्ड का यूज़ हुआ हुआ है, तो कौन सी डिग्री? यस, कंपैरेटिव डिग्री। और गुड की डिग्रीज होती हैं good, better, best. Good, better, best. B E double T E R better, B E S T best. Number 5, Amar is the child in the family. The, the is used before the superlative degree. Young, younger, youngest. Young, younger, youngest. Use the superlative degree here. Okay, and with the, this we are done with our topic of adjectives. अच्छे से इसको रेडी करना है, कल इसका आपने टेस्ट करेंगे। Okay, I will send you test और इसको कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है अपना topic articles. Very easy topic, पहले अपने कर चुके हैं। आर्टिकल्स कौन-कौन से होते हैं? देर आर 3 आर्टिकल्स ना, अ, एन और द। अ, एन और द। अ किससे पहले यूज़ करते हैं? फर्स्ट थिंग याद करनी है कि अ और एन को यूज़ कहाँ करते हैं? काउंटेबल नाउन से पहले यूज़ करते हैं हमेशा। ओके, कोई भी चीज़ जो काउंटेबल होगी उससे पहले ही आप अ या एन यूज़ कर सकते हैं। लाइक अर्थ से पहले आप ए, अ या एन नहीं यूज़ करेंगे। सन से पहले आप अ या एन नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि they are not countable. Okay, sugar it's not countable, salt it's not countable, तो आप ये नहीं कह सकते अ सॉल्ट। ओके, तो पहली चीज़ तो ये याद रखनी है आपको कि अ और एन काउंटेबल नाउन के साथ ही यूज़ किए जाते हैं। और अ करना है यूज़ या एन करना है यूज़, तो उसके लिए आपको चेक करनी होती है उनकी साउंड। जब भी कोई वर्ड कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट होता है लाइक कैट, बैट, रैट, तो आपको अ यूज़ करना होता है। ओके, अगर कोई भी वर्ड वाउल साउंड से स्टार्ट होता है like aeroplane, ant, honest, octopus, तो अपने को क्या यूज़ करना है? एन। ओके, Consonant sound सभी सभी को पता है। हमने पहले करा था कि वाउल साउंड का ध्यान नहीं रखते थे, पहले हम लिखते थे सिर्फ अगर वाउल लिखा हुआ आ रहा है like A E I O U तो हम एन पुट कर देते हैं। लेकिन अब अब आपकी क्लासेस बड़ी होगी तो थोड़ा और केयरफुली इसको करना है कि हमेशा वाउल लेटर से पहले एन नहीं आता, हमेशा वाउल लेटर से पहले एन नहीं आता। कई बार क्या होता है कि वाउल लेटर तो होता है लेकिन उसकी साउंड वाउल वाली नहीं होती, इसलिए हम वहाँ पे अ यूज़ करते हैं। जैसे यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में यू तो आ रहा है स्टार्टिंग में, बट you य की जो साउंड है वो वाउल साउंड नहीं होती, तो वहाँ पे अ यूनिवर्सिटी यूज़ करते हैं अपने, ना कि an university. Okay, for example एक और देखते हैं अपने, ऑनेस्ट। ऑनेस्ट में एच लिखा हुआ है, ये वाउल नहीं है, है ना, बट इसकी साउंड जो है वो वाउल की साउंड है, ऑनेस्ट, तो हम एन ऑनेस्ट बोलते हैं, अ ऑनेस्ट नहीं बोलते हैं। ओके, अ और एन का आपको पता चल गया। ऐसी एक चीज़ और बताती हूँ आपको, टी एच ई द भी बोलते हैं और टी एच ई को दी भी बोल सक बोलते हैं अपने। तो अपने कहाँ पे इसको द बोलते हैं और कहाँ पे दी बोलते हैं, ये भी एक छोटी सी बात है समझने की, ध्यान से इसको चेक करना है। इसमें भी अपने को क्या करना होता है, वाउल साउंड पे ध्यान रखना होता है, वाउल साउंड पे ध्यान रखना होता है। जैसे कि किसी भी वाउल साउंड वाले वर्ड से पहले अगर टी एच ई लिखा हुआ है तो उसको अपने बोलते हैं दी। जैसे कि कोई मूवी एंड होती है तो उसमें लास्ट में लिखा हुआ आता है ना दी एंड, तो इसको दी एंड बोलते हैं, द एंड नहीं बोलते हैं अपने। ओके, जैसे अर्थ से पहले अगर लिखा हुआ है तो उसको दी, दी अर्थ बोलेंगे, द अर्थ नहीं बोलेंगे। ओके, स्पेलिंग सेम रहते हैं लेकिन इसकी प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग होती है। अगर कॉन्सोनेंट से पहले अपने इसको यूज़ करते हैं तो द बोलते हैं, वाउल साउंड से पहले यूज़ करते हैं तो दी बोलते हैं। ओके, चलिए आगे अपने इसकी एक्सरसाइजेज करते हैं। लेट्स फिल अ, एन और द और the. First is ball. Ball के लिए क्या यूज़ करेंगे? Yes, very easy, a. Lamp, lamp a, क्योंकि कॉन्सोनेंट साउंड है। बुक काउंटेबल है, कॉन्सोनेंट साउंड है, तो अ यूज़ करेंगे। Then number four, moon, consonant sound है बट मून काउंटेबल थिंग में नहीं आता ना, तो द मून। और फाइव, टेबल, काउंटेबल, Consonant sound a. Earth, the earth. Earth, the earth. Octopus, an octopus. Egg, an egg. Umbrella, an umbrella. Pencil, a pencil. Okay, then same once again आपको फिर से आर्टिकल ही यूज़ करने हैं, but in sentences. What is dash date today? What is the date today? He is a small child. We reached home in the morning. Morning countable नहीं है ना। She bought an egg puff. Do you like dash moonlight? Yes, the moonlight. Choose the correct article in the filling blanks. I have dash small family. A or an? I have dash small family. Small के लिए क्या यूज़ करेंगे? My father is dash engineer. Engineer के लिए क्या यूज़ करेंगे? ए और an? I have dash idea. Idea, idea, an और द। मेरे पास एक आइडिया है, क्या बोलेंगे उसको? द आइडिया और an idea? An idea. Okay. There is dash orange in the fridge. An और द? किसी पर्टिकुलर ऑरेंज के बारे में बात नहीं हो रही है ना, और तो एक ऑरेंज पड़ा है फ्रिज में, तो क्या बोलेंगे? An orange. She bought dash beautiful gift. A और an? She bought a beautiful gift और एन ब्यूटीफुल गिफ्ट। ब साउंड कैसी है? कॉन्सोनेंट या फिर vowel sound? Yes, it's consonant sound and we will use here a. Next of our topic is colours. देखो इसमें आपको कलर्स के नेम्स फिल करने हैं, कुछ कुछ गैप्स दिए हुए हैं ना, वो कंप्लीट करके आपको कलर्स नेम कंप्लीट करना है। इसमें complete the names of colours. Next is Do you know that when we mix colours we can make new colours? जब दो कलर्स को मिक्स करते हैं तो एक नया कलर बन के सामने आता है, है ना। तो choose the correct colour to fill in the blanks. If we mix blue and yellow we make, blue और येलो को मिक्स करते हैं तो कौन सा कलर बनता है? देखो ये एक प्रैक्टिकल वर्क है, आप इसको अपने पास जो भी आपके वाटर कलर्स हैं वो मिक्स करके देखोगे। और हर एक कलर यूज़ करने से पहले ब्रश को वॉश करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपका कलर सही नहीं बनेगा। फॉर एग्जाम्पल आपको ब्लू और येलो कलर को मिक्स करना है तो ब्लू कलर को थोड़ा सा आप एक, अ, प्लेट में पुट करोगे, उसके बाद आप ब्रश को वॉश करोगे, फिर आप बॉटल में से येलो कलर लोगे और उनको मिक्स करोगे, फिर देखोगे कि कौन सा कलर बनता है वो। तो एक जितनी क्वांटिटी में लेना है इनको और मिक्स करके देखो कौन सा कलर बनता है, फिर आप इसमें राइट करोगे। ओके, तो ये सारा टॉपिक आपको आज अच्छे से लर्न करना है, रिवाइज करना है। Tomorrow we will have revision and test of this topics. Okay.